हालो जब आठी कैसे आप सब आई होब आप सब बहुत अच्छे हैं मस्त आइन सभी सिफे गाइज तो सबसे पहले चीज आज कर सेशन रहने वाला भुष ही इंपॉर्डन्ट है क्यों क्यों कि देखो जो नीट वाले बच्चे हैं उनके लिए तो ncrt बहुत ही इंपॉर्डन करेंगे तो नीट यह नहीं लिखता कि कौन से स्टेट में कौन सी बुक चल रही है नीट का जो पेपर होता है वो टोटली ncrt-based होता है ठीक है तो ncrt कि अगर हम बात कर लेते हैं तो ncrt को पढ़ना अपने आपने बहुत बड़ी बाद होती है ठीक है तो क्योंकि ncrt को आप अगर कभी खुद से पढ़ने बैटेंगे तो आप नहीं पढ़ सकते हो ठीक तो आज को सेशन है वो बहुत ज़्यादा से गाइडेंस भी आपको प्रोवाइड कर रही है और साथ ही साथ यहां पर नीट के मैं आपको कोशन प्रैक्टिस भी करवाती हूं ठीक है तो यहां पर जो बच्चे अभी तक बैच में नहीं जुड़ जो क्योंकि यहां पर बिल्कुल लाइव पढ़ते हो और साथ-साथ यहां पर चाप्टर टेस्स, सूपर फिटे कोशन्स, इंग्लिश हिंदी की क्लास, हूमवर्क और क्लास्रूम, स्लाइट यह साथ जीज़ आपको यहां मिलती हैं बैच में जुड़ने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं स्क्रीन पर दिवे नंबर पर नंबर है 014-715-8250 अ इसके बिना भी नहीं होगा और खाली इससे भी नहीं होता है खाली इससे की बाद आती है बाद में पहले बाद आती है कि इसको कैसे पढ़े हैं सबसे पहले चीज़ एंस एंस एटिक हम लैंग्वेज की बात करते हैं वर्ड चितने भी लिखें हुए हैं थोड़े से डिफ तो मैं आपको एक चीज बता देती हूं, ऐसा कि मैं क्यों बोल रही हूं, क्योंकि नीट कल हिंदी में जो बच्चे पेपर देते हैं, जो हिंदी में के स्टुडेंगे ही तो वहां पर जो वह हिंदी के जो वर्ड होते हैं, बाइलोजी के, इंग्लिश टर्म्स तो मतलब फिर हर एक शब्द का मतलब पता रखो कि आखिर इसका क्या मतलब है, और ट्राय करो कि इंग्लिश में भी वर्ड को जान पाओ, कि कभी बाइचांस ऐसा हो जाए कि आपको हिंदी वर्ड समनना है, तो आप इंग्लिश वाले वर्ड को देखे समझ जाओ, सेकेंड चीज बच्च करना है, एक लाइन को पढ़ो, उसको समझो, इसने कहा क्या है, ठीक है, जब आप उस लाइन को समझेंगे, यानि कि यहाँ पर NCRT में अगर मैं आपको बोलने तो हर लाइन का मतलब होता है, अगर आपको एक भी लाइन में कुछ भी डाउट लग रहा है, विकास NCRT की एक हुमा कर कोशिन आएंगे, तो सबसे पहले चीज इंट्रोडक्शन दुरूर पता हूँचे कि चाप्टर में पढ़ने हैं क्या वाले हो, एन जब चाप्टर कर लेते हो, आपने कोई भी चाप्टर को डिसाइड कर लिया, उसका जो फर्स्ट पैराग्राफ है, उसकी एक ला हमेशा, जैसे for example, मैंने आपको L1 पढ़ाया, ना, कि बेटा मैंने जीव जगत का L1 पढ़ाया, ये ये पढ़ा दिया, अब जो NCRT में, कि भई मैंने हमें पढ़ा दिया है, अब हम एक पर NCRT को देख लेते हैं, अगर फिर वहाँ पर लाइन्स पढ़ो, तब भी कोई दि important होते हैं, NCRT में उनको वही highlight कर लो, ठीक है, क्योंकि वो word कैसे हैं, बहुत ही important है, NCRT में ही अपने हाद में रखो एक highlighter, उसको highlight कर लो, कि ये important point है, ठीक है, फिर रहे बात diagram के, कुछ diagram NCRT में गलत दे रखे हैं, जैसे पादपशारी वाला चाप्टर है, उसमें दिया हु है, या फिर ये diagram गलत है, तो वहाँ पर उन चीजों को पढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तो सबसे पहले चीज, शब्दों का मतलब पता हो, NCRT का जो भी chapter उठा रहे हैं, sequence में पढ़े, और आगर आपने कोई chapter उठा लिया है, टीचर का lecture देखने के बादी NCRT पढ है, तो इन को खुद से करने कोशिश के रख रो, कि अगर ऐसा होगा, तो क्या होगा, दिमाग दोड़ाओ खुद सा, ठीक है, खुद से दिमाग दोड़ाना है, topic clear हो जाए, कोशन प्रैक्टिस में तो कोई दिकत आएगी ही नहीं, ठीक, बस इन चीजों को धियान रखना है हाइलाइट जरू करने है, वर्ट जो भी important रहें, ठीक है, और भी चीज़े पढ़ने हैं, तो अगास बैच में जोड़ जाओ, मेरे साथ, नमबर आपकी स्क्रेइन पर है, फड़ाफट कॉल लगाओ, बैच में जोड़ जाओ, जल्दी से, क्योंकि अगर चाहते हो नीट के कोशिन के प्रैक्टिस करना, और भी चीज़ों को डिटेल ने पढ़ना, ऐसे ही और भी सायर सेशन, तो में मिलेंगे बैच में, तब तक लिए गास बाब बाई, और टेक केर.